हर हर महादेव, जय भोलेनाथ।
सनातनी परंपरा में भगवान भोलेनाथ की भक्ति के लिए सावन के महीने का विशेष महत्व बताया गया है। यही कारण है कि इस पावन महीने में हर शिव भक्त न सिर्फ अपने घर में बल्कि देश के स्थित तमाम शिवालयों में जाकर के अपनी कामना के अनुसार शिव की साधना आराधना करता है। हिंदू धर्म में भगवान द्वादश ज्योतिर्लिंग से जुड़े मंदिरों की तरह पंचतत्व पर आधारित उन पांच शिवालयों का भी बहुत महत्व बताया गया है। जिस तरह से द्वादश ज्योतिर्लिंग की बारह ज्योतिर्लिंग की मान्यता है, उसी तरह से पांच शिवालयों की भी बहुत मान्यता है, जिनके दर्शन मात्र से ही शिव साधक की बड़ी से बड़ी मनोकामना पलक झपकते ही पूरी हो जाती है। शिव कृपा बरसाने वाले ये पांच पावन धाम कहाँ हैं और इनकी पूजा का क्या है धार्मिक महत्व, तो चलिए इसके बारे में हम विस्तार से जानते हैं। हर हर महादेव, जय भोलेनाथ। पांच शिवालयों में पहला शिवालय है एकांबरनाथ मंदिर, जिसे पृथ्वी तत्व भी माना जाता है। पृथ्वी तत्व पर आधारित भगवान शिव का यह चमत्कारी मंदिर तमिलनाडु के कांचीपुरम में स्थित है। आम के पेड़ के नीचे प्रतिष्ठित इस शिवलिंग के बारे में मान्यता है कि इसके दर्शन मात्र से शिव साधक के सभी कष्ट और चिंताएं दूर हो जाती हैं। बालू से बने ekambernath शिवलिंग का जलाभिषेक करने की बजाय छींटे देने की परंपरा है। भगवान शिव का यह मंदिर देश के दस बड़े मंदिरों में से एक है, जो कि तेईस एकड़ के क्षेत्र में फैला हुआ है। दूसरा shivala है जंबुकेश्वर मंदिर, जो कि जल तत्व भी माना जाता है। त्रिचिरापल्ली में स्थित जंबुकेश्वर मंदिर को जल तत्व का प्रतीक माना जाता है। मंदिर में प्रतिष्ठित शिवलिंग को स्थानीय लोग अप्पुलिंगम के नाम से पूजते हैं, जिसका अर्थ होता है जललिंगम। भगवान भोलेनाथ का यह मंदिर काफ़ी बड़े क्षेत्र में लगभग अट्ठारह एकड़ में बना हुआ है। इस मंदिर के बारे में मान्यता है कि कभी यहाँ पर माता पार्वती ने जल से शिवलिंग निकालकर महादेव की पूजा की थी।
तीसरा shivala है।
अरुणाचलेश्वर मंदिर, ये अग्नि तत्व माना जाता है। तमिलनाडु के तिरुवन्नामलाई में स्थित इस मंदिर में भगवान शिव की पूजा अग्नि तत्व के रूप में की जाती है। हिंदू मान्यता के अनुसार महादेव के इस मंदिर में दर्शन और पूजन करने पर शिव भक्त के जीवन में छाया अंधेरा दूर हो जाता है और उसे असीम ऊर्जा की प्राप्ति होती है। अरुणाचलेश्वर मंदिर में प्रतिष्ठित शिवलिंग लगभग तीन फीट लंबा है। इस दक्षिण भारत के शिवलिंग में दर्शन के लिए हर एक दिन बड़ी संख्या में भक्तगण पहुंचते हैं।
चौथा shivala है कालहस्तीश्वर मंदिर। ये वायु तत्व माना जाता है। भगवान शिव का वायु तत्व पर आधारित ये मंदिर आंध्र प्रदेश के जिला चित्तूर के कालाहस्ती क्षेत्र में स्थित है। ऊंची पहाड़ी पर बने भगवान शिव के इस मंदिर को शिव भक्त दक्षिण का कैलाश भी कहकर बुलाते हैं। कालहस्तीश्वर मंदिर के भीतर प्रतिष्ठित shivling की ऊंचाई लगभग चार फीट है। इस shivling को वायुलिंगम या कपूरलिंगम के नाम से भी जाना जाता है। इस shivling पर ना तो जल चढ़ाया जाता है और ना ही इसका स्पर्श किया जाता है। पांचवा shivala है natraj मंदिर, जो कि आकाश तत्व के रूप में जाना जाता है। भगवान शिव का आकाश तत्व पर आधारित मंदिर तमिलनाडु के चिदम्बरम शहर में स्थित है। दक्षिण भारत के इस मंदिर को थिल्लई natraj मंदिर के नाम से भी जाना जाता है, जहां पर भगवान शिव की नृत्य करते हुए मूर्ति के दर्शन होते हैं। पंच तत्वों पर आधारित मंदिरों में सिर्फ एक यही मंदिर है जहां पर भगवान शिव की लिंग के बजाय मूर्ति या फिर कहे साकार रूप में पूजा की जाती है। तो दोस्तों, ये थी जानकारी पंच तत्व से जुड़े पांच शिवालयों के बारे में, जहां पर भोले के भक्त कभी भी निराश होकर नहीं लौटते हैं। इन शिवालयों के दर्शन मात्र से ही व्यक्ति के सभी कष्ट दूर हो जाते हैं और मनोकामनाएं पूर्ण हो जाती हैं। तो दोस्तों, इस सावन में आप भी जाएं, इन पांच शिवालयों में दर्शन करें जा कर के और अपनी सभी मनोकामनाओं की पूर्ति करें। जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में लिख करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा। चैनल पे नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। भगवान भोलेनाथ सब पर अपनी कृपा बनाए रखना। तो मिलते हैं अगली नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए राधे राधे।